Yes student, uh, I welcome you all in this exercise 2.3 NCERT 9th class polynomial. F-, uh, first question है find the remainder, find the remainder when x cube plus 3x square plus 3x plus 1 divided by these five polynomials. देखिए स्टूडेंट, रिमाइंडर थ्योरम क्या होती है। देखिए कोई भी पॉलिनोमियल आपको दी है, लाइक पी एक्स हमारे को यहाँ पर दी है, तो इस पी एक्स में डिवाइजर जिससे मैं डिवाइड करना, लाइक फर्स्ट पार्ट देखिए एक्स प्लस वन, तो आप इसका रूल सुन लीजिए, आपको आराम से आ जाएगा। आप पहले इस डिवाइजर को जीरो से इक्वेट करेंगे, जिससे डिवाइड करना है, याद रखिए माय डियर फ्रेंड्स, जिससे डिवाइड करना है उसे डिवाइजर कहते हैं, उसको इक्वेट करेंगे जीरो से और वहां से एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। अब इस एक्स की वैल्यू को आप पॉलिनोमियल में जहां जहां भी एक्स है, जहां जहां भी एक्स है वहां रिप्लेस कर देंगे। सॉल्व करने पर जो भी आंसर आएगा वो उस पॉलिनोमियल का रिमाइंडर होगा। देखिए जैसे आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमने इस पॉलिनोमियल को एक नेम दे दिया पी एक्स को, ये देखिए आप देख सकते हैं दे दिया हमने पी एक्स, क्योंकि एक्स की वेरिएबल है। अब देखिए हम, हमने क्या पुट करा है, एक्स प्लस वन को जीरो से इक्वेट करेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी यहाँ से माइनस वन। अब देखिए जहां जहां एक्स है हमने माइनस वन रिप्लेस कर दिया। मैं फिर बता रहा हूँ आपको, डिवाइजर से डिवाइजर जो भी है जिससे डिवाइड करना है उसे जीरो से इक्वेट करना है और फिर उस, उस जो भी वैल्यू आए एक्स की उसे पुट कर देना एक्स के प्लेस पर। आपका सॉल्व होके जो भी आएगा माय डियर फ्रेंड्स वो रिमाइंडर होगा। यहाँ पर कोइंसिडेंटली जीरो आ रहा है, जरूरी नहीं है जीरो ही आएगा। देखिए सेकंड पार्ट देख लीजिए, सेकंड पार्ट में एक्स माइनस हाफ से डिवाइड करना है, तो जब जीरो से इक्वेट करूंगा इसको मैं तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, ऑब्वियसली एक्स की वैल्यू वन बाई टू आएगी। अब देखिए जहां जहां एक्स है वहां वहां हमने पॉलिनोमियल सेम है, वन बाई टू पुट कर दिया। वन बाई टू पुट करने के बाद एलसीएम लिया और माय डियर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपके सामने सॉल्व होकर आ रहा है ट्वेंटी सेवन बाई एट। तो ये इसका रिमाइंडर है, मतलब कि जब इस पॉलिनोमियल को एक्स माइनस हाफ से डिवाइड करूंगा तो ट्वेंटी सेवन बाई एट रिमाइंडर आएगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम की ओर चलते हैं। Yes my dear friends, third and fourth part. देखिए थर्ड में किससे डिवाइड करना है, x equal to zero. My dear friend जब एक्स को जीरो से इक्वेट करूंगा तो जीरो ही रहेगा, तो जब देखिए जीरो पुट करूंगा एक्स के प्लेस पर तो आंसर वन आ गया सिंपली। ये तो बहुत ही सिंपल था। फोर्थ पार्ट देखिए, फोर्थ पार्ट में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। बच्चे कहते हैं सर एक्स प्लस पाई का क्या करें। अरे एक्स प्लस पाई को सिंपल रूल फॉलो करो, जीरो से इक्वेट करा तो एक्स की वैल्यू आ गई माइनस पाई। अब इस एक्स की जगह पर जहां जहां एक्स है वहां वहां माइनस पाई रिप्लेस कर दिया। माइनस पाई रिप्लेस करने के बाद आंसर भी देखिए आपका पाई में आ रहा है, कोई, कोई डाउट नहीं रखना है आपको, आंसर ऐसा ही रिलीव करके आना है। Hence remainder is minus pi cube plus three pi r square minus three pi plus five plus one, sorry. Right students, next question की तरफ चलते हैं। फिफ्थ पार्ट देखिए, फिफ्थ पार्ट में फाइव प्लस टू एक्स को जब इक्वेट करूंगा मैं, अ, जीरो से, तो मेरे पास एक्स की वैल्यू आ गई माय डियर फ्रेंड्स माइनस का फाइव बाय टू।
आएगा ना। देखिए फाइव उधर जाके माइनस फिर टू डिवाइड, तो देखिए अब जहाँ जहाँ एक्स था मैंने माइनस का फाइव बाई टू रिप्लेस कर दिया। सॉल्व करने पर आंसर आया मेरा माइनस का ट्वेंटी सेवन बाई एट। अब अच्छे से समझ गए होंगे सिंपल क्या करना है, आपको बोल रहा है कि ये पॉलिनोमियल इससे डिवाइड होती है तो रिमाइंडर बताइए, तो आप डिवाइजर को जीरो से इक्वेट करेंगे, जो एक्स की वैल्यू आएगी उसे पॉलिनोमियल में रिप्लेस कर देंगे एक्स के प्लेस पर, या टी और वाई जो भी वेरिएबल है, और आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Yes students, question number two, find the remainder when this poly. देखिए अब देखिए पॉलिनोमियल हमारे को क्या दिया है, x cube minus a x square plus six x minus a. तो सबसे पहले तो इसे पी एक्स कह दो। देखिए सबसे पहले आप याद रखिए एक नाम दे दीजिए P x, P x G x F x, मतलब इसका मतलब है पॉलिनोमियल इन एक्स, आप जी एक्स भी कह सकते हैं, जी भी, ये पॉलिनोमियल को शो करने का एक तरीका होता है। तो ये डिवाइड हो रही है एक्स माइनस ए, तो रूल क्या कहता है, सबसे पहले एक्स माइनस ए से जीरो के इक्वेट कर दो, तो एक्स की वैल्यू आ गई ए। अब इस एक्स की वैल्यू हुई को जहां जहां एक्स है वहां वहां रिप्लेस कर दिया, तो देखिए एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कैंसिल हो गया, सिक्स ए में से गया फाइव ए, हेंस हमारा रिमाइंडर आ गया फाइव ए माय डियर फ्रेंड्स। अब आप देखिए next question part is question number third, check whether seven plus three x is a factor of this. देखिए सिंपल सी बात है, अब फैक्टर थ्योरम क्या कहती है, रिमाइंडर थ्योरम में हम क्या करते थे, पहले डिवाइजर को जीरो से इक्वेट करते थे, यहाँ भी यही करेंगे और एक्स की वैल्यू फाइंड कर लेंगे जो आ गई ये। अब देखिए जब मैं इसमें पुट करूंगा पॉलिनोमियल में, तो रिमाइंडर थ्योरम में तो जो भी आंसर आता था वो रिमाइंडर होता था। यहां पर सिंपल सा बात है कि अगर रखने पर जीरो आ गया, आंसर सिर्फ जीरो आता है और कुछ नहीं, तो ये पहला वाला जो डिवाइजर है ना डिविडेंड का फैक्टर होगा, और अगर जीरो नहीं आता है तो इसका फैक्टर नहीं होगा। अब देखिए जब हमने x की value minus seven by three x के पास रिप्लेस करी तो सॉल्व होकर जो आ रहा है वो आ रहा माइनस का फोर नाइन्टी अपॉन नाइन, जो कि जीरो से इक्वेट नहीं कर रहा। हेंस हम क्या कहेंगे माय डियर फ्रेंड्स, सिंपल हम लाइन लिख देंगे, आप देख सकते हैं, आपके आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं क्वेश्चन का, कि थ्री एक्स प्लस सेवन एक इसका फैक्टर नहीं है। यस माय डियर फ्रेंड्स, ये EXERCISE भी फिनिश हुई और अब नेक्स्ट EXERCISE 2.4 की ओर चलते हैं। टिल then, जय हिंद, जय भारत।